हेलो एवरीवन, आज है 17 जुलाई और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे JP Power के बारे में। देखिए छः रुपये पच्चीस पैसे के आसपास ये शेयर ट्रेड कर रहा है और जिस स्पेस में है, जिस सेक्टर से ये कंपनी जुड़ी है, उस सेक्टर में भैया और बड़े दिग्गज खिलाड़ी भी है, चाहे वो टाटा हो, अदानी हो या अंबानी हो, ये सारे दिग्गज खिलाड़ी है और उनके सामने JP Power कहाँ स्टैंड आउट करता है उसके बारे में चर्चा करेंगे और इनके प्राइस चार्ट के बारे में भी डिस्कस करेंगे कि सपोर्ट कहाँ पर है, रेजिस्टेंस कहाँ पर है, क्या फ्यूचर हो सकता है। वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो JP Power अगर हम देखें तो छः रुपये पच्चीस तीस पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है और भाई साहब एक महीने में बारह साढ़े बारह परसेंट तक भाग चुका है ये, और पिछले कुछ दिनों से, हफ्तों से कह सकते हो कि साढ़े छः रुपये के रेंज में ही ये अटक रहा है, ना ही तेज़ी है ना ही गिरावट है। अगर आप देखो तो भैया छः रुपये पचास पैसे और उसी के आसपास है, ये टूटा नहीं है ना ही तेज़ी है। लेकिन एक साल की बात करें तो एक साल में अगर देखें तो ये शेयर साढ़े तीन रुपये का था, तेज़ी देखने को मिली, दस रुपये से भी ऊपर निकल गया था ये शेयर। उसके बाद टूट गया था ये डेफिनेटली, वापस बाउंस बैक आया, वापस टूटा और लंबे समय से ही इसी रेंज में है, लेकिन फिर भी टूट रहा है अगर आप देखो तो। लेकिन उतनी बड़ी गिरावट नहीं है जितनी भैया बाकी कंपनियों में देखने को मिल रही है। पाँच साल का ग्राफ काफ़ी इंटरेस्टिंग है। आप देख सकते हो कि कोविड के वक्त टूटा था, भयंकर गिरावट थी, पचास पैसे का था ये कोविड के वक्त, पचास पैसे का। उसके बाद भागता ही चला गया, भागता ही चला गया, भागता ही चला गया, अब वापस ये टूट रहा है और डेफिनेटली टूटेगा अब ये। यहाँ पर हम देखें तो ऐसी तेज़ी इससे पहले भी हमने देखी है, बड़ी रफ्तार हमने देखी है 2007 के दौरान, लेकिन 2008 का जो क्रैश था उसमें हालत ख़राब हुई इसकी, लेकिन फिर भी बहुत बड़ी रफ्तार दोबारा भी देखने को मिली। लेकिन उसके बाद ऐसा टूटा है कि रिकवर कभी नहीं कर पाया। हाँ, कोविड के वक्त पचास पैसे का था ज़रूर, अभी साढ़े छः रुपये का है, लेकिन कंपनी की अगर हम बात करें तो कंपनी अभी उतनी ज़्यादा स्टेबल और साउंड दिखाई नहीं दे रही है। स्मॉल कैप शेयर है, 4290 करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है, वॉल्यूम एक करोड़ से भी ज़्यादा का देखने को मिल रहा है। लेकिन कंपनी की बात करें तो कंपनी को पिछले क्वार्टर में तकरीबन दो करोड़ का लॉस हुआ था, जो कि बहुत कम है, ये बहुत कम है ये लॉस, जबकि रेवेन्यू था 1400 करोड़ से भी ज़्यादा का। तो देखने में तो बहुत बेहतरीन लग रहा है किसी भी पेनी स्टॉक के लिए, लेकिन दिक्कत यह है कि कंपनी अभी उतनी ज़्यादा एक्टिव नहीं है। वो भी हम डिस्कस करेंगे। JP Power को लेकर अगर हम देखने की कोशिश करें तो हंड्रेड परसेंट लोग कह रहे हैं खरीदारी करो according to money control user. यहाँ पर अगर मैं आपको दिखाने की कोशिश करूं तो अप्रैल में भैया कंपनी के ही अप्रैल महीने में डायरेक्टर के जो रिलेटिव है अंजलि जैन है और एक उर्वशी गौर है। अंजलि जैन की तरफ से अप्रैल महीने में दो लाख शेयर खरीदे गए, प्राइस था छः रुपये नब्बे पैसे के आसपास।
उर्वशी गौर की तरफ से जो भी डायरेक्टर के इमीडिएट रिलेटिव्स है उनकी तरफ से एक लाख शेयर खरीदे गए थे छः रुपये पचानवे पैसे के आसपास, ठीक है। तो 2022 में ये ट्रांजैक्शन हुए हैं, इससे पहले 2020 में हुए थे लेकिन बिकवाली के थे। तो 2022 का ये ट्रांजैक्शन क्या कुछ इशारा करता है कि नहीं, वो डेफिनेटली कहीं ना कहीं लोगों को अंदेशा दे रहा है। दूसरी ओर आप देखो तो इनके रेवेन्यू में एक बहुत बड़ा जंप आया है। जो रेवेन्यू लगातार टूट रहा था 3,300 करोड़ तक चला गया, वो सीधा एक ही साल में अगले ही साल 4,624 करोड़ का, तो बहुत बड़ा जंप है रेवेन्यू में। प्रॉफिट की जहां तक बात करें तो दो सालों से कंपनी प्रॉफिट में है। 225 करोड़ का प्रॉफिट 2021 में था और अभी 107 करोड़, लेकिन कम जरूर हुआ है ये। देखो मैं अगेन कहूंगा कि मैं ये नहीं मानता हूं कि ये एक मल्टी बैगर शेयर बनेगा, बहुत बड़ी तेजी दिखाएगा, लेकिन इसके एक दो क्वार्टर काफ़ी इंटरेस्टिंग होके देखना कि ये जो नतीजे आ रहे हैं क्या ये वाकई में सही है कि मतलब कंटिन्यू हो पाएंगे कि नहीं प्रॉफिट्स वाले, क्योंकि मुझे लगता है कि यार इतने ज़्यादा प्रॉफिट कंटिन्यू नहीं हो सकते। और दूसरी बात है कि इनका पी रेशो 40 का, जो कि महंगा है भैया, पेनी स्टॉक के लिए भी महंगा है। छः रुपये पच्चीस पैसे का शेयर है और 40 का पी है, जबकि सेक्टर पी 25 का, मतलब महंगा है ये। इनके पीयर्स अगर हम देखें, पीयर्स में भैया अदानी ग्रीन तो भूल ही जाओ, मैं कभी इसको काउंट करता ही नहीं हूँ। एनएचपीसी साढ़े नौ के आसपास का है, एसजेवीएन ये 11 के आसपास का है, केपीआई ग्रीन 30 के आसपास का है इसका। यहाँ पर एक और चीज़ है कि भैया लॉन्ग टर्म में पैसा नहीं बना है, डिविडेंड पे नहीं कर रहा है। होल्डिंग में अगर आप जाओगे तो आपको एक बढ़िया चीज़ पता चलेगी, वो है प्रमोटर्स। प्रमोटर्स के ऑलमोस्ट सभी के सभी शेयर्स गिरवी पड़े हैं। प्रमोटर की 24% की होल्डिंग है, जिनमें से 22.71% की होल्डिंग गिरवी पड़ी हुई है और प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग लगातार प्रमोटर बेच रहे हैं। दिसंबर में जो 26% की होल्डिंग थी प्रमोटर की, वो मार्च में घट के 24 पर आ चुकी है। और यहां पर आप देखोगे तो खरीदारी कौन कर रहा है? खरीदारी कर रहा है रिटेल इन्वेस्टर्स। जो दिसंबर में रिटेल इन्वेस्टर की होल्डिंग सिर्फ चौदह साढ़े चौदह परसेंट की थी, आज वो बीस परसेंट पर आई है एक ही क्वार्टर में। मतलब रिटेल इन्वेस्टर्स ही ज़्यादा खरीदारी करते हुए यहाँ पर नजर आ रहे हैं। बड़े फंड हाउसेस बेच रहे हैं, म्यूचुअल फंड तो भैया एग्जिट ही कर चुके हैं यहाँ से, उनका कोई इंटरेस्ट है ही नहीं। तो JP Power देखो डेफिनेटली शेयर आपको नीचे की तरफ जाता देखने को मिल रहा है। मुझे लगता है कि यार छः रुपए के ऊपर तो खरीदने वाला शेयर नहीं, इवन पाँच रुपए के ऊपर भी खरीदने वाला शेयर JP Power का नहीं है, क्योंकि लॉन्ग टर्म में आने वाले दौर में JP Power हो या रतन इंडिया पावर हो, इन कंपनियों को जो बड़ी कंपनी है, बड़ी मछलियां हैं, वो इनको खाने वाली है, ठीक है। अब काफ़ी लोग यहाँ पर ये भी कहेंगे कि अच्छा अगर वो अक्वायर भी करेंगे तो अच्छी बात है ना इनको तो। तो पहली चीज़ तो ये कि किस कंडीशन में करेंगे वो भी देखना होगा, लेकिन अक्वायर अभी का ऐसा कुछ है नहीं। लेकिन आने वाले दौर में क्या होगा कि कंपटीशन जो है इस स्पेस में बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है। अभी तो बड़े प्लेयर के तौर पर आपको आ, टाटा ग्रुप देखने को मिल रहा है और अदानी ग्रुप देखने को मिल रहा है, ठीक है। लेकिन आने वाले दौर में भैया मुकेश अंबानी भी एंट्री करने वाले हैं। तो जो स्टेट गवर्नमेंट के कई सारे प्रोजेक्ट हैं जो इन दोनों के बीच में थे, अब भैया मुकेश अंबानी भी अपना हिस्सा वहां से लेंगे आने वाले दौर में। तो जो छोटी कंपनियों के पास प्रोजेक्ट है, ठीक है। अब जाहिर सी बात है जब बड़ी कंपनियां इनको सस्ते दाम पे बिजली प्रोवाइड करवाएगी तो छोटी कंपनियों से कोई क्यों ही खरीदेगा। तो ये दिक्कत आने वाले दौर में देखने को मिलेगी और छोटी कंपनी इन मार्केट में, इन कंपटीशन में टिक पाएगी कि नहीं, वो एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क होगा। तो इसीलिए JP Power मेरे हिसाब से खरीदारी के मौके नहीं बन रहे हैं। कंपनी अभी उतनी ज़्यादा स्टेबल दिखाई नहीं दे रही है, ना ही फाइनेंशियली उतनी वेल इक्विप्ड लग रही है। तो यही कहूँगा अभी के लिए कि अवॉइड करिए JP Power को। छः रुपये के पाँच रुपये के ऊपर भी खरीदने वाला शेयर अभी के लिए मैं इसको नहीं मानता हूँ। लेकिन हाँ, अगर ये टूटता है और तीन चार रुपये के आसपास होता है तब एक बार के लिए सोच सकते हैं, लेकिन इस प्राइस पर तो खरीदारी JP Power में नहीं करनी चाहिए। कोविड के वक्त हमने देखा कि भैया बड़े से बड़े, मतलब छोटे से छोटे शेयर दौड़ रहे थे, भाग रहे थे, तो उसमें ये भी भाग लिया। तो आने वाले दौर में अब टिकेंगे कि नहीं इस मार्केट में, वो एक देखना रहेगा। और अगेन इनके जो प्रॉफिट्स हैं वो आने वाले दिनों में बढ़ेंगे या घटेंगे तो ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन चांसेस ये है कि इनके प्रॉफिट्स और जो मार्जिन है इसके ऊपर दबाव बढ़ेगा जैसे जैसे कंपटीशन और ज़्यादा बढ़ती जाएगी मार्केट में। तो नज़र होनी चाहिए और थोड़ा सा सावधान भी रहिएगा। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आए हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और JP Power के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.